Hello students, good morning. मैं शिल्पा शेठ आपका ऑनलाइन सेशन में हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज हम संस्कृत पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत पाठ सात संख्या का अभ्यास करने वाले हैं। बच्चों, लास्ट सेशन में आपने काव्य छह विनोद पद्यानी के बारे में विस्तृत में अध्ययन किया। आशा रखती हूँ कि आप लोगों ने उसका अच्छे से अभ्यास किया होगा और सी डब्ल्यू में भी लिखा होगा। तो चलो बच्चों, पाठ सात संख्या का हम अध्ययन शुरू करते हैं। सप्तमः पाठः संख्या, नंबर्स। बच्चों, हम भाषा का व्यवहार करते समय संख्या का उपयोग बार बार करते हैं, करते हैं ना? इसीलिए संस्कृत संख्या यानी गिनती का ज्ञान भी आवश्यक है। बच्चों, आपने स्टैंडर्ड सेवेंथ में पचास तक की संख्या सीख ली है। स्टैंडर्ड एट में संस्कृत में सौ तक की गिनती आपको सीखनी है। यह पाठ सात संख्या में एक से सौ तक की गिनती दी गई है और गिनती पर आधारित एक संवाद भी दिया गया है। तो चलो सबसे पहले बच्चों हम संख्या एक से सौ का अध्ययन शुरू करते हैं। गिनती का अध्ययन शुरू करने से पहले बच्चों मैं आपको एक बात कहना चाहती हूँ। एक से चार तक की गिनती में थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो सकता है, क्योंकि जो एक से चार तक की गिनती होती है वह स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग तीनों लिंग में चलती है। आपको कहीं-कहीं इनमें लिखने में डिफरेंस मिल सकता है। कहीं आपको चार की जगह चत्वारी या चतुर लिखा मिल जाए, त्रय की जगह तिस्त्र, त्रीणि, दो की जगह द्वे, द्वि और एकः की जगह एका, एका लिखा मिल जाए तो उसमें कंफ्यूजन वाली कोई बात नहीं है। आप चाहे स्त्रीलिंग लिखें, नपुंसकलिंग लिखें या पुल्लिंग फॉर्म लिखें, आपका कुछ गलत नहीं होगा, पर जो भी लिखो वह सही लिखा होना चाहिए।
यह प्रॉब्लम आपको एक से चार तक की गिनती में ही चलेगी, पर इससे आगे की गिनती जो फॉर्म में होती है वह वैसी ही रहती है। इसको उस फॉर्म में ही याद रखनी है और लिखनी भी है। तो चलो बच्चों, हम एक से चार तक की गिनती का डिफरेंस पहले समझ लेते हैं। वन मीन्स एक, एकः फॉर मस्कुलाइन जेंडर, एका फॉर फेमिनाइन जेंडर, एकम फॉर न्यूटर जेंडर। एकः मयूरः अस्ति, तो मयूरः मीन्स मस्कुलाइन जेंडर, तो वहाँ हम एकः यूज़ करते हैं। वैसे ही एका संचिकाः अस्ति, तो संचिका फेमिनाइन जेंडर है, तो यहाँ हमने एकः नहीं लिया, एका लिया। वैसे ही एकम पुस्तकम अस्ति, पुस्तकम न्यूटर जेंडर है, तो उसके लिए हमने एकम लिया, एकः या एका ऐसा नहीं लिया। तो बच्चों समझ में आए ना कैसे मस्कुलाइन जेंडर, फेमिनाइन जेंडर और न्यूटर जेंडर वर्ड्स के साथ एकः, एका और एकम का यूज़ होता है। वैसे ही द्वि में भी ऐसा ही होता है। द्वि मीन्स टू, द्यो फॉर मस्कुलाइन जेंडर, द्वे फॉर फेमिनाइन जेंडर एंड द्वे फॉर न्यूटर जेंडर। द्वौ शुकौ सन्ति, तो शुकः पैरट मीन्स मस्कुलाइन जेंडर है, तो हमने उसके लिए द्वौ लिया। वैसे ही द्वे बालिके सन्ति, बालिके मीन्स फेमिनाइन जेंडर, तो उसके साथ हमने द्वे लिया। द्वे वातायने सन्ति, तो वातायने यहाँ न्यूटर जेंडर है, तो उसके लिए हमने द्वे लिया। समझ में आया ना बच्चों? चलो अब त्रीणी और चतुर का देखते हैं। त्रि मीन्स थ्री, त्रयः फॉर मस्कुलाइन जेंडर, तिस्त्रः फॉर फेमिनाइन जेंडर, त्रीणि फॉर न्यूटर जेंडर। त्रयः शुकाः सन्ति, तो शुकाः अगेन क्या हुआ? मस्कुलाइन जेंडर, तो हमने उसके लिए क्या लिया? त्रयः। वैसे ही तिस्त्रः बालिका सन्ति, बालिका अगेन फेमिनाइन जेंडर, तो वहाँ हमने क्या लिया? तिस्त्रः।
त्रीणि ही पुस्तकानि सन्ति। तो पुस्तकानि क्या है? पुस्तकानि न्यूटर जेंडर है, तो हमने उसके लिए त्रीणि लिया। समझ में आया ना बच्चों? चलो अब चतुर का देखते हैं। फोर मीन्स चतुर। चत्वारः फॉर मस्कुलाइन जेंडर, चतस्र फॉर फेमिनाइन जेंडर, चत्वारि फॉर न्यूटर जेंडर। चत्वारः सिंहाः सन्ति। सिंहाः मीन्स मस्कुलाइन जेंडर। चतस्र प्रतिमाः सन्ति। यहाँ प्रतिमाः फेमिनाइन जेंडर है तो उसके लिए हमने चतस्र लिया। चत्वारि पुस्तकानि सन्ति। तो पुस्तकानि क्या है? न्यूटर जेंडर, तो उसके लिए हमने क्या लिया? चत्वारि। समझ में आना बच्चों? एक से चार गिनती को हम कैसे लिंग के साथ बदलते हैं और लिखते हैं। बच्चों, ये रूल जब कोई स्पेसिफिक नाउन होता है कोई भी जेंडर का, तो उसके साथ उसके जेंडर वाला ही गिनती का शब्द भी यूज़ होगा। पर आपको जब एक के सामने कुछ भी लिखने को बोलते हैं तो आप कोई भी मस्कुलाइन, फेमिनाइन या न्यूटर जेंडर कोई भी वर्ड आप लिख सकते हो। भी तरह से लिखोगे सही होता है, लेकिन उसका सही स्पेलिंग होना चाहिए। अभी चार से आगे जो पाँच, छः, सात, आठ अप टू हंड्रेड कोई भी फॉर्म बदलता नहीं है। वो सब फॉर्म मस्कुलाइन हो या फेमिनाइन हो या न्यूटर जेंडर, उसके साथ एक ही रहता है। तो बच्चों समझ में आए ना? चलो अब हम एक से सौ तक की गिनती देखते हैं और उसे इजी वे से कैसे याद रख सकते हैं उसकी भी ट्रिक समझते हैं। ट्रिक समझने के लिए पहले हम एक से दस की गिनती देखते हैं। एक यानी एकम वन, दो यानी द्वे टू, तीन यानी त्रीणि थ्री, चार मीन्स चत्वारि फोर, पाँच मीन्स पंच फाइव, छह मीन्स षट सिक्स, सात मीन्स सप्त सेवन, आठ मीन्स अष्ट एट, नौ मीन्स नव नाइन, दस मीन्स दश टेन। बच्चों, अगर आप एक से लेकर दस तक की गिनती याद कर लेते हैं तो आगे की पूरी गिनती आप आसानी से याद कर सकते हैं, क्योंकि जो आगे आने वाले शब्द हैं वह इन्हीं से जुड़े जाते हैं। तो इसके आगे आने वाले गिनती के मेन शब्द को ही याद करना पड़ेगा, जैसे बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ। यह मेन टर्म्स ही आपको याद करनी होती है। बाकी की गिनती में यह एक से दस लगाकर बन जाती है, जो इतना कठिन नहीं है। आप एक से दस तक की गिनती याद कर लेते हो तो सौ तक की गिनती सरलता से याद हो जाएगी। समझ में आया ना बच्चों? तो कितना आसान है एक से सौ तक की गिनती याद करना। चलो हम आगे की गिनती को देखते हैं। एकादश मीन्स इलेवन। देखो बच्चों, यहाँ हमने दस में एक डाल दिया तो एकादश बन गया। वैसे ही द्वादश, दस में द्वा डाला तो द्वादश मीन्स ट्वेल्व। वैसे ही त्रयोदश थर्टीन, चतुर्दश फोर्टीन, पंचदश फिफ्टीन, षोडश सिक्सटीन, सप्तदश सेवनटीन, अष्टदश एटीन, नवदश नाइनटीन। बच्चों, नवदश के तीन नाम हैं। तीन तरीके से हम नवदश को लिख सकते हैं। जैसे एकोनविंशति मीन्स एक न हो बीस में, नवदश दस में नौ ऐड करो तो नवदश बनता है। उनविंशति मीन्स एक कम बीस में, बीस में एक कम तो उन्नीस मिलता है। तो इस तरह हम उन्नीस को तीन तरीके से लिख सकते हैं और तीनों सही होता है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। विंशति ट्वेंटी, एकविंशतिः ट्वेंटी वन। बच्चों यहाँ देखो, एक तो आपको आता ही है, एक से दस आपने लर्न कर लिया तो अब आप विंशति लर्न करोगे तो विंशति ही एक के पीछे विंशति ही रखोगे तो वो एकविंशति बन जाएगा, मीन्स ट्वेंटी वन हो जाएगा। समझ में आया ना बच्चों? तो विंशति मेन टर्म है, आप एक विंशति याद रखोगे तो ट्वेंटी वन टू ट्वेंटी नाइन आपको अच्छे से आ जाएगा। एक से दस तो आपने लर्न कर ही लिया है, तो अब कोई इतना मुश्किल काम नहीं है कि इक्कीस से उनतीस तक का याद करना। द्वाविंशतिः मीन्स ट्वेंटी टू, त्रयोविंशतिः मीन्स ट्वेंटी थ्री, चतुर्विंशति मीन्स ट्वेंटी फोर, पंचविंशतिः मीन्स ट्वेंटी फाइव, षड्विंशतिः मीन्स ट्वेंटी सिक्स, सप्तविंशतिः मीन्स ट्वेंटी सेवन, अष्टविंशतिः मीन्स ट्वेंटी एट, नवविंशतिः ट्वेंटी नाइन। बच्चों नवविंशति को हम दो तरीके से लिख सकते हैं, जैसे एकोनत्रिंशत एक कम तीस में, मीन्स तीस में से एक कम करो तो हमें उनतीस मिलता है। नवविंशति मीन्स बीस में नौ ऐड करो तो हमें उनतीस मिलता है, तो वो भी हो गया नवविंशति। तो दो तरीके से हम लिख सकते हैं, दोनों सही हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब तीस की बारी है। आप तीस की टर्म याद रखोगे तो तीस से उनचालीस तक का सब आपको याद रह जाएगा। एक से दस तो आपको आता ही है, तब तीस का आप याद रखोगे तो तीस से उनचालीस भी आ जाएगा। त्रिंशतः मीन्स थर्टी, एकत्रिंशत थर्टी वन, द्वात्रिंशत थर्टी टू, त्रयत्रिंशतः थर्टी थ्री, चतुर्त्रिंशतः थर्टी फोर, पंचत्रिंशत् थर्टी फाइव, षट्त्रिंशत् थर्टी सिक्स, सप्तत्रिंशत् थर्टी सेवन, अष्टात्रिंशत् थर्टी एट, नवत्रिंशत् थर्टी नाइन। चलो बच्चों अभी थर्टी नाइन को दो तरीके से लिखना सीखते हैं। जैसे एकोनचत्वारिंशत् चालीस में एक कम, चालीस में एक कम करते हैं तो उनचालीस मिलता है। वैसे ही नवत्रिंशत् मीन्स तीस में नौ ऐड करने से भी उनचालीस मिलता है। चलो अब आगे। चत्वारिंशत् फोर्टी, एक चत्वारिंशत् फोर्टी वन, द्विचत्वारिंशत् फोर्टी टू, त्रिचत्वारिंशत् फोर्टी थ्री, चतुश्चत्वारिंशत् फोर्टी फोर, पंचचत्वारिंशत् फोर्टी फाइव, षट् चत्वारिंशत् फोर्टी सिक्स, सप्तचत्वारिंशत् फोर्टी सेवन, अष्टचत्वारिंशत् फोर्टी एट, नवचत्वारिंशत् फोर्टी नाइन। अब नवचत्वारिंशत् भी दो तरीके से लिख सकते हैं, जैसे एकोनपंचाशत मीन्स पचास में एक कम मीन्स उनचास, नवचत्वारिंशत् मीन्स चालीस में नौ ऐड करने से उनचास मिलता है। अब आगे पंचाशत फिफ्टी, एक पंचाशत फिफ्टी वन, द्विपंचाशत फिफ्टी टू, त्रिपंचाशत फिफ्टी थ्री, चतुष्पंचाशत फिफ्टी फोर, पंचपंचाशत फिफ्टी फाइव, षट्पंचाशत फिफ्टी सिक्स, सप्तपंचाशत फिफ्टी सेवन, अष्टपंचाशत फिफ्टी एट, नवपंचाशत फिफ्टी नाइन। बच्चों फिफ्टी नाइन दो तरीके से लिख सकते हैं। एकोनषष्टि साठ में एक कम, नव पंचाशत मीन्स पचास में नौ जोड़ने से फिफ्टी नाइन बनता है। षष्टि ही सिक्सटी, एक षष्टि ही सिक्सटी वन, द्विषष्टि ही सिक्सटी टू, त्रिषष्टि ही सिक्सटी थ्री, चतुष्षष्टि ही सिक्सटी फोर, पंचषष्टि ही सिक्सटी फाइव, षड्षष्टि ही सिक्सटी सिक्स, सप्तषष्टि ही सिक्सटी सेवन, अष्टषष्टि ही सिक्सटी एट, नवषष्टि ही सिक्सटी नाइन। सिक्सटी नाइन दो तरीके से लिखा जाता है, जैसे एकोनसप्तति मीन्स सेवेंटी में एक कम, नवषष्टि सिक्सटी प्लस नाइन।
सप्ततिः सेवेंटी, एकसप्ततिः सेवेंटी वन, द्विसप्ततिः सेवेंटी टू, त्रिसप्ततिः सेवेंटी थ्री, चतुस्सप्ततिः सेवेंटी फोर, पंचसप्ततिः सेवेंटी फाइव, षट्सप्ततिः सेवेंटी सिक्स, सप्तसप्ततिः सेवेंटी सेवन, अष्टसप्ततिः सेवेंटी एट, नवसप्ततिः सेवेंटी नाइन। सेवेंटी नाइन दो तरीके से लिखा जाता है, जैसे एकोनशीतिः एटी में एक कम, नवसप्तति सेवेंटी प्लस नाइन, अशीतिः एटी, एकाशीतिः एटी वन, द्वयशीतिः एटी टू, त्रयशीतिः एटी थ्री, चतुर्शीतिः एटी फोर, पंचाशीतिः एटी फाइव, षड्शीतिः एटी सिक्स, सप्ताशीतिः एटी सेवन, अष्टाशीतिः एटी एट, नवाशीतिः एटी नाइन। बच्चों एटी नाइन दो तरीके से लिखा जाता है, जैसे एकोननवति नाइन्टी में एक कम, नवाशीति ही एटी में नौ जोड़ दो, नवतिः नाइन्टी, एकनवतिः नाइन्टी वन, द्विनवतिः नाइन्टी टू, त्रिनवतिः नाइन्टी थ्री, चतुर्नवतिः नाइन्टी फोर, पंचनवतिः नाइन्टी फाइव, षण्णवतिः नाइन्टी सिक्स, सप्तनवतिः नाइन्टी सेवन, अष्टनवतिः नाइन्टी एट, नवनवतिः नाइन्टी नाइन। नाइन्टी नाइन बच्चों दो तरीके से लिखा जाता है, जैसे एकोनशतम सौ में एक कम, नवनवतिः नब्बे में नौ जोड़ दो, शतम मीन सौ, हंड्रेड। बच्चों हमने यहाँ एक से सौ तक की गिनती का अभ्यास पूर्ण किया। आशा रखती हूँ आपको सब समझ में आ गया होगा और ये इजी तरीके से आप एक से दस के जो भी स्पेलिंग है वो याद कर लोगे तो आगे का भी सब कुछ आ जाएगा और जो मेन टर्म बीस से नब्बे तक की है वो भी याद कर लेना।
बच्चों, नेक्स्ट सेशन में अब हम यह पाठ के संवाद रूपी जो छोटी सी स्टोरी दी गई है उसका अध्ययन करेंगे। पर आप लोग आज का जो अध्ययन हमने किया ना एक से सौ तक की गिनती का, वो अपनी क्लास वर्क में संस्कृत और इंग्लिश में लिखना और उसे लर्न बाय हार्ट भी करना। चलो तब तक के लिए अस्तु, धन्यवाद।